जय हिंद दोस्तों, स्क्रीन पर जो ये आर्टिकल देख रहे ये नव भारत टाइम्स ने जारी किया है और जरा गौर से पढ़िए इसमें लिखा क्या है। अगर आप बारीकी से पढ़ोगे तो आपको दिखेगा कि Canada की विदेश मंत्री यानी मेलानी जोली, उन्होंने ये कहा है कि हम अपने आरोपों पर कायम है कि पिछले साल Canada में निज्जर की जो हत्या की गई उसमें भारत सरकार की ही मिली भगत थी। भारतीय एजेंट्स ने Canada की धरती पर एक कनाडाई नागरिक की हत्या कर दी जो सिर्फ अपने हक के लिए लड़ रहा था। अब देखिए दोस्तों, यही मेलानी जोली निज्जर की हत्या के बाद दो बार भारतीय यात्रा पर आई थी। भारत में आकर इसी ने भारत के साथ बायलैटरल रिलेशंस को बढ़ावा देने की बात कही, भारत के साथ व्यापार करने की इच्छा भी जताई। यहाँ तक कि इसने भारत यात्रा के दौरान निज्जर हत्याकांड को लेकर एक शब्द भी नहीं कहा। और आज निज्जर हत्याकांड में कुछ आरोपी क्या पकड़े गए तो इस महिला के तेवर मानो ऐसे बदल गए जैसे भारत के पड़ोसी देशों के बदल जाते, जबकि उन आरोपियों ने अभी तक ये भी नहीं कहा कि उन्हें निज्जर को मारने की सुपारी किसने दी थी। लेकिन उससे पहले ही जस्टिन ट्रूडो और उनके पूरे मंत्रिमंडल ने भारत पे आरोप लगाने शुरू कर दिए हैं, जबकि इनके पास आज भी भारत के विरोध में एक भी ठोस सबूत मौजूद नहीं। अब इसी मेलानी जोली को भारत के विदेश मंत्री जयशंकर साहब ने वो जवाब दिया है जिसे सुनने के बाद शायद ही ये भारत को लेकर कोई स्टेटमेंट जारी करे। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग खबर है, चलिए इसे विस्तार से समझते हैं। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो देखिए, कैनेडियन विदेश मंत्री के आरोपों को लेकर भारत के विदेश मंत्री ने Canada को एक बड़ी समस्या बताया है। वो समस्या जो पाकिस्तान की तरह अपराधियों को अपने मुल्क में पनाह देने का काम करता है। जयशंकर साहब के मुताबिक Canada अभिव्यक्ति की आजादी के नाम पर भविष्य के स्टूडेंट्स को नहीं तो अतिवाद, अलगाववाद और हिंसा के परम पुजारी खालिस्तानियों को अपने मुल्क में वैधता दे रहा है। फिलहाल हमारी सबसे बड़ी समस्या Canada ही है, क्योंकि कैनेडियन सरकार सिर्फ सत्ता कायम रखने के लिए उग्रवाद, अलगाववाद और हिंसा की वकालत करने वालों को मनचाही आजादी दे रही है। इसके बावजूद कि यही Khalistani कैनेडियन लोगों के साथ भी जबरदस्ती करने से पीछे नहीं हटते। जयशंकर साहब का कहना है कि कैनेडियन सरकार जितनी निज्जर हत्याकांड को लेकर सक्रिय है, उतनी भारतीय दूतावासों एवं मंदिरों पर हुए हमलों को लेकर क्यों नहीं? क्यों आज भी खुलेआम में Khalistani भारतीय छात्रों को मारते पीटते रहते? Canada खुद को शांति प्रिय देश कहलाता है, तो फिर Canada के हर चौराहे पर एक Khalistani बंदूक लेकर क्यों खड़े हैं? क्यों कैनेडियन सरकार पंजाब के मोस्ट वांटेड लिस्ट में शामिल अपराधी लोगों को ही जल्द वीजा मुहैया कराती है, जबकि एक आम स्टूडेंट को क्यों नहीं? क्या यह Canada का शांतिपूर्ण व्यवहार है, यानी आतंकियों की हर जरूरत पूरी करना और स्टूडेंट्स को दस्तावेजों का हवाला देकर महीनों तक वेटिंग कराना? लेकिन Canada भी याद रखे कि आने वाले कुछ दिनों में Canada ने अपने रवैये में बदलाव नहीं किए तो हम बचे कुछ रिश्ते भी आपसे तोड़ देंगे। जयशंकर साहब ने साफ कहा है कि ना तो भारत Canada पे निर्भर करता है, ना ही हमें Canada से किसी समर्थन की उम्मीद है। पर हाँ, Canada तो भारत से बहुत सी चीजों के लिए निर्भर करता है। ये जस्टिन ट्रूडो और मेलानी जोली जरूर याद रखे। देखिए, फिलहाल जो तीन लोग कैनेडियन पुलिस ने पकड़े हैं उन्हीं के दम पर जस्टिन ट्रूडो इतना उछल रहे, जबकि उन्होंने किसी भी भारतीय एजेंट का नाम लेने से साफ मना कर दिया है। अब आप बताइए दोस्तों, भारत हर महीने Canada को यूरोप से आधी कीमत पर जेनेरिक मेडिसिन मुहैया कराता है, यूरोप से आधी कीमत पर हाई क्वालिटी स्टील मुहैया कराता है। जो अनाज हमें खाने को तक नहीं मिलता वो Canada को एक्सपोर्ट किया जाता है। इसके अलावा Canada को मेडिसिन में छूट, ज्वेलरी में छूट, मशीनरी कंपोनेंट्स में भी छूट। इसके बावजूद यह मुल्क भारत के खिलाफ कार्यवाही करने के ख्वाब देख रहा है। तो आप ही बताइए दोस्तों, ऐसे मुल्क को लेकर हमारे तेवर भी कैसे होने चाहिए? सभी अपनी राय जरूर दे और हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब भी जरूर करें। जय हिंद।